अस्सलाम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे सैलेड थोड़े चेंज के साथ, जिससे इसका टेस्ट और बेनिफिट्स दोनों ही बहुत बढ़ जाता है। कुछ लोगों को वेट लॉस करते में या ऐसे ही सैलेड खाना थोड़ा मुश्किल लगता है, तो ये रेसिपी उनके लिए किसी ट्रीट से कम नहीं है, क्योंकि ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने ले लिया है गाजर, कैरेट और उसको ऐसे ही मोटा चॉप्ड कर लेंगे। जितना बड़ा आप सब्ज़ी आराम से खा सकते हैं उतने ही बड़ा बड़ा इसे चॉप कर लें। एक मीडियम साइज़ के चुकंदर यानी बीट रूट को भी इसमें मैंने चॉप्ड कर लिया है, यहीं पे डाल देते हैं। अब यहाँ पे डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून भर के अनार। अनार से इसका टेस्ट तो बढ़ेगा, साथ में इसके फ़ायदे भी बहुत बढ़ जाते हैं। यहीं पे हम यूज़ करेंगे कुछ सीड्स, जिसमें तिल है और फ्लेक्स सीड यानी अलसी है। आप अपने पसंद या जो भी आपके पास हो कोई भी सीड यूज़ कर सकते हैं, चाहे सनफ्लावर, पम्पकिन। इस तरह हमें सीड को अलग से कंज्यूम नहीं करना पड़ता है, सैलेड के साथ ही हम इसे ले लेते हैं। और यहाँ पे हम बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट डालेंगे पीनट्स, ये रोस्ट किया हुआ है। इससे इसका टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ में इसमें जो हेल्दी फैट्स होता है इसके भी फ़ायदे बहुत बढ़ जाएंगे। यहाँ पे half teaspoon virgin coconut oil डालेंगे। पीनट्स और कोकोनट ऑयल में जो गुड फैट्स होता है उससे सैलेड में जितने भी विटामिन मिनरल्स होते हैं उनको हमारी बॉडी बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाती है। सैलेड का हमें पूरा पूरा फ़ायदा मिल जाता है। आप कोई भी सैलेड बनाएं उसमें थोड़ा सा हाफ टी स्पून के करीब कोकोनट ऑयल या ऑलिव ऑयल या सेसमी ऑयल यानी तिल का तेल डाल लें, उससे थोड़ा टेस्ट भी इन्हेंस होता है। यहाँ पे जो हमने पीनट्स और कोकोनट ऑयल डाला है, इससे इसमें बहुत अच्छा नटी फ्लेवर आ जाता है और पीनट से अच्छा सा क्रंच आ जाता है। आप अपने पसंद के किसी भी फ्रूट वेजिटेबल के साथ इसे बना सकते हैं, लेकिन सेम रेसिपी भी आप एक बार ज़रूर फॉलो करिएगा। अगर आपके पास कच्चा नारियल हो तो छोटा-छोटा टुकड़ा करके वो भी आप यहीं पे डाल लें। ये सैलेड खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। आप जब इसे ट्राई करेंगे तो आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और भी अच्छी अच्छी रेसिपी और वीडियो के लिए अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करें, बेल नोटिफिकेशन दबाना ना भूलें अच्छी अच्छी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए। लाइक शेयर कमेंट भी करें। THANKS FOR WATCHING. लास्ट में ये कि मैंने और भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियो डाली, प्लीज़ आप सारी वीडियो को चेकआउट करें, सारी रेसिपी बहुत ही अच्छी है।